आज के इस एरिटोरियल में हम लोग चर्चा करने वाले हैं एक बहुत ही बर्णिंग टॉपिक के उपर जिसका नाम है नियू पॉपुलेशन पॉलेशी यानि नई जनसंख्या नीती आई है यानि यूपी सरकार के द्वारा एक नई पॉपुलेशन पॉलेशी लाए गई है जनसंख्या नियंतरन कानून जिसके अंतरगत इनका में एम है कि कैसे फॉपॉलेशन को कंट्रोल किया जा जैसे ही इसका मौसौदा पेश किया गया जैसे ही सामने आया देश के अंदर एक तरह का महौल बन गया जिसके अंतरगत कई ऐसे लोग हैं जो इसके पक्च में खड इसके support में है तो कई ऐसे हैं जो इसके विरोध में है कई लोगों का ऐसा भी मानना है कि एक किसी particular संप्रदाय को target करने के लिए ऐसा bill लाया गया है तो इन सब के बीच में अब हम लोग इसका critical appreciation करेंगे whether it is right or wrong as an individual सही है या गलत है आपको भी अपना विचार इसके उपर देन चाहिए अब जो इस editorial के writer है उनके अनुसार क्या लग रहा है कि वो इसके पक्च में है या विफक्च में है क्या सलाह देते हैं उसकी चर्चा इस एरिटोरियल में होगी और इसकी कुछ खास हग तक जलक आपको इसके title में ही मिलने वाला है क्योंकि इसका title है an unproductive idea यानि ज मतलबत है जिससे कोई उत्पादकता नहीं होगा एक कलो फ्यूटाइल है यूजलेस है फ्यूटाइल भी कह सकते हो या यूजलेस कह सकते हो यानि लेखक पहले ही साप कर दिये कि जो नई policy आई है population related वो क्या है यूजलेस है unproductive है इसका कोई खास फैदा होने वाला नहीं है तो क्या करना चाहिए यह भी उनको बताना ही होगा क्योंकि critical appreciation हो रहा है यहां पर तो बताते हैं कि करना क्या है socio economic empowerment is more effective than caution का मतलब होता है कि जब अरदस्ती किसी को आप forcefully करते हो कि ऐसा नहीं करना है किसी के इच्छा के खिलाब यानि मेरी इक्छा है और आप और एक नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं करना है नहीं करोगे तो आपको अगर ऐसा करोगे तो आपको penalty देनी होगी या फिर penalty आपके उपर लाद भी आ जाएगा तो कहा जा रहा है लेखा के द्वारा कि socio-economic empowerment is more effective than correlation in cutting fertility rate fertility rate का मतलब होता है प्रजनन दर, cutting का मतलब होता है कम करना यानि प्रजनन दर को कम करने में जो force यूज कर रहे हो आप, ताकत यूज कर रहे हो, जबरदस्ती कर रहे हो उसके बजाए करना क्या चाहिए, socio मतलब social, सामाजिक अस्तर पे, economic मतलब आर्थिक अस्तर पे empowerment लाइए, शक्ति करन कीजिए, यानि इसको boost कीजिए यह ज़्यादा effective होगा, ज़्यादा प्रभावी होगा, कि इसके compare में उसके compare में, जहां पे आप इसको कम करने के लिए, जोर अजमाइस कर रहे हो, जबरदस्ती कर रहे हो यानि जबरदस्ती करने के बजाए अच्छा यह होगा, कि आप इस मुद्धे पे विजार की दिए, एक ऐसे social और economic यहाँ के लोगों को हम empower करें, अगर वैसा हो जाएगा, तो स्वता ही ऐसे problem को shout out किया जा सकता है, यह लेखक का मानना है, चलिए आगे बढ़ते हैं Incentives and Penalties, form an integral component of the measures to control population growth announced by उत्तर प्रदेश Chief Minister योगी आदित्तिनाथ on Sunday संडे को योगी आदित्तिनाथ के द्वारा population के growth को control करने के लिहाज से एक कदम उठाया गया, योगी आदित्तिनाथ जो Chief Minister है उत्तर प्रदेश के, उनके द्वारा announce किया गया, घोशना की गयी है और एक कदम के तोर पे देखा जा रहा है, उठाया गया उनके द्वारा, क्या करने के लिए, population को control करने के लिए Sunday को, ठीक है, यादि Sunday को उनने announce किया है उसमें दो चीजे शामिल है, एक है incentives, अगर कोई अच्छा काम करते हो, यानि जो कहा गया है अगर वैसा काम करते हो, तो आपको इसमें incentive मिलेगा, यानि आर्थिक लाव मिल सकता है, आपको फैदा होगा और जो बात इसमें कही गई है, उसका अगर follow नहीं करते हो, तब उसके लिए आपको penalties भी है यानि उसके लिए आपको dund भी दिया जा सकता है, और dund के तोर पे क्या होगा, आगे हम लोग चर्चा करेंगे यानि दो चीजों का integral component है, इंटेगरल का मतलब होता है अभीन, जो इसका part है, यानि दो चीज़े हैं इसमें शामिल, incentive भी है और penalties भी है अगर एक बच्चा को जन्म देते हो, तो incentives मिलेगा, दो तक ठीक ठाक है, दो से अधिक करोगे, तो फिर आपको penalties का रूप में क्या क्या मिलेगे, आगे हम लोग चर्चा करेंगे आगे देखते हैं इसका aim क्या है, इरादा क्या है यह चाहता है कि reduce करना, इसका जो main goal है, aim है कि reduce करना है इसको क्या, UP की जो total fertility rate है, TFR जो कि record किया गया है 2.7 by the National Family Health Survey चौथा, यानि fourth time जो हुआ था National Family Health Survey 4 के तहट, यहाँ पे इसका एक point दिया गया 2.7, 2016 में हुआ था, यह भी याद रखना है आपको और पाचमा 2020 में हुआ था, जिसमें एक figure सामने आया आकड़ा आया, only lower than that of neighboring Bihar Bihar से के वल कम था इसका, बाकी राज्यों से ज़्यादा है FTR के मामले में, याई Total Fertility Rate के मामले में UP जो है, Bihar के बाद आता है, याई बिहार इससे भी आगए याई सभी राज्यों से आगए के बिहार से एक कम था बिहार का क्या point है, 3.1 है, यह 2020 का आकड़ा है NFHS का जो सर्वे हुआ, वो पांचमा सर्वे हुआ 2020 में, उसका याँ कड़ा है AIMS in this direction, अब क्या है इसका AIM, इस direction में Increasing the rate of modern contraceptive prevalence इस लक्ष को प्राप्त करने के लिए, इस direction में क्या काम किये जा रहे है क्या क्या काम किये जा सकते हैं, उसकी चरचाए यहाँ पर तो कहाजा रहा कि जो modern तरीका है, contraceptive prevalence के बात हो रहे है यानि गर्भ निरोधन के जो modern तरीके हैं, उसको बढ़हावा देने की बात कही जा रही है उसके rate में क्या ब्रिधी करने की बात हो रहे है यह हो सकता है male contraception जिसमें नस्वन्दी आता है male के लिए और decreasing maternal mortality इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कम होगा maternal का मतुद मात्रित्व और mortality का मतुद मिर्थू and infant mortality errors यानि मात्रित्व की मिर्थूदर माताओं का जो मिर्थूदर होगा या बच्चों का मिर्थूदर है उसमें कमी लाना यह अभी इसका प्रयाश है कब तक significantly by 2026 तक 2026 तक ऐसा करने का विचार है कि एक तो ज़्यादा से ज़्यादा जोर होगा कि जो गर्भ निरोधक के उपाए हैं ओ करने का जिसमें male contraception भी शामिल है यानि नश्वंदी और मात्रित तो जो मिर्थूदर है या और जो बच्चों के शुशू मिर्थूदर है उसको भी कम कर लेना है 2026 तक ए टार्गेट है ए एम है UP की सरकार की अब यह जो बाते हो रही हैं R क्या यह जो उपर में जो जो है On the force of it On the force of it का मतल एपरेंट है सामने है In the line with यहां देख लेते हैं आगे In the line with what was a stage at the कैरो कैरो यहां पर काहिरा है काहिरा समझते हैं काहिरा कहा की राजधानी है काहिरा मिस्र की राजधानी मिस्र की राजधानी कहा है काहिरा जिसको एजिप्ट कहते हैं तो यहां पर एक conference international conference हुआ था सम्मेलन हुआ था किस मुद्धे पर population के मुद्धे पर और इसके development को ले करके कब 1994 में यार रखेगा कि काहिरा में एक international conference हुआ था population के मुद्धे पर और उसके development को ले करके 1994 में और यहां के जो consensus हुआ था यहीं सामोहिक विचार बना था वो demand करता है call for का मतलब क्या होता है demand करना a promotion of reproductive rights यानि प्रजनन के जो rights हैं अधिकार है बच्चे को जन्म देने का जो अधिकार है उसको यह वकालत करता है उसको क्या करता है promote करता है यह नहीं कहता कि रोक दो उसको क्या करता है promote करता है लेकिन promote करता है लेकिन इसके साथ ही हो कहता कि अगर ऐसे मुद्धे को control करना चाहते हो तो जबरदस्ती करके नहीं होगा करना क्या पड़ेगा? वो आगे है Empowering Women औरतों को सशक्त बनाना पड़ेगा उनको empower करना पड़ेगा Universal Education Universal Education कहने का मतलब यह होता है सरवभॉमिक Education जिसमें सभी लोग शामिल हो male हो या female हो सब को educate करना पड़ेगा maternal and infant health to untangible the naughty issue of poverty and high fertility कहा रहा है कि maternal मतलब मात्री तो से related infant मतलब शेच्चू के जो health से related है जो एक गंभीर untangible not का मतलब होता है वो ऐसा गांट जिसको खोला नहीं जा सकता है यानि completely अगर कहा है तो complex होता है यानि अगर ऐसे issue मुद्दे को या जो कोई complex है उसको जो कि untangible है जिसको काट को खोला नहीं जा सकता है उसको address करने के लिए जो कि issue of poverty और high fertility का कारण है यानि कहना यह चाह रहा है कि poverty है and high fertility जैसे पेचीदा चीजों को यानि पेचीदा issue को मुद्दो को solve करने के लिहाद से जरूरी है कि औरतों को empower करें educate करें और जो बच्चे हैं या फिर जो maternal हैं इंफेंट हैं उसके health पे भी यह किया जाए ध्यान दिया जाए उसको भी address करने के ज़रूरत है तब ही इस high fertility को रोका जा सकता है जो प्रजनन है पढ़े लिखे लोग रहेंगे तो समझदार बनेंगे समझदार रहेंगे तो सुवत्र इनके उपाए क्या-क्या होने चाहिए उनके दिमाग में चलता रहेगा एक कहना था जो काहिरा में meeting होई थी उसमें ऐसा प्रस्ताव पारित किया गया कि नहीं आप किसी को first fully नहीं कर सकते हो किसी right का किसी का रिकार का हनन नहीं कर सकते हो बल्कि आप उसको educate करो उनको empower करो गरीवी से उनको बाहर निकालो ताकि वो प्रजनन छमता जो उनकी होती है जिस पर वो विचार नहीं कर पाते हैं उनको शॉट आउट कर पाए ठीक है यह हो गया अगर यह सवाल आ भी सकता है क्यों नहीं सो चौरान में एक meeting होई थी करेंट टॉपिक पर अधायत है अगे बात करते हैं बट लेकिन जो बात पहले कही गई है उस दिशा में कदम उठाने के बज़ाए इसने एक बीटन पात ले लिया है दूसरा पात अक्तियार कर लिया है जो कि उसमें शामिल है दोनों चीजें एक और incentive भी देगा उसमें और penalties भी देगा उस मुद्धे को टैकल करने के लिए समाधान करने के लिए जिसों कहा जा रहा है कि socio-economic issue है As a demographic one demographic का मतलब जन संख्या से related है इन ड्राफ्ट जो ड्राफ्ट लाया गया है उत्तरपरदेश Population, Control, Stabilization and Welfare Bill 2021 इसका नाम है जो UP सरकार के दोरा लाया गया है The government aims to incentive one child family इसमें जो सरकार है वो एक बच्चे वाली जो फैमिली है उसको incentive देने का प्राफ्टा हां रखी है And reward those उसको reward देना है With two children दो पच्चों के साथ जो है उनको reward उनको भी मिलेगा With perk in the government scheme जो सरकारी योजनाएं हैं उनमें perk उनको love मिलेगा उनको rebate मिलेगा tax में Tax में कटोती यानि समझ लो कि राहत मिलेगी And loans में भी उनका interest कम हो जाएगा And cash भी मिलेगा Award मिलेगा Cash के रूप में If family planning is done among other shops ठीक है तो अगर family planning किया जाता है इस तरीके से अब देखो यह तो होगे incentive देने के बाद और जहाँ decent incentive उनको मिलेगा For those incentive जिनको नहीं मिलना है With more than two children जिनके दो बच्चे होंगे जिसमें शामिल है denial of subsidies आपको किसी तरह के कोई subsidy नहीं मिलेगी जो welfare schemes होते है benefits होते है जैसे चावल बगएरा मिलता है और बहुत सारे योजनाय चलती है सरकार की उसका भी फायदा आपको नहीं होगा Bar, Bar का मतोता है ban On applying for government jobs आप government job में भी अपलाई नहीं कर सकते है and taking part in local elections जो local अस्तर का elections होता है पंचायत वगेर का उसमें भी आप भाग नहीं ले पाएंगे यानि ए सब problems आपको जिलना पड़ेगा अगर दो से अधिक बच्चे हो गएं आपके तो Assam also led by the BJP Assam जो BJP के सरकार है वहाँ पे उसके द्वारा नेत्रेत्व किया जा रहा है is malling malling का मतलब होता है think over सोचना a similar policy इसी तरह के policy पर जो UP policy लाई गई है उस पे Assam भी विचार कर रहा है यानि ये भी राज जो BJP के शाशित राज है वो इस महुद्य पर विचार कर रहा है यानि इसी तरह का proposal वो भी लाने वाला है आगे दिखते है the incentives or disincentives approach has been denounced in the past by the National Human Rights Commission incentive देना या disincentive देने वाला जो approach है न जो पहल है इसको denounce कर दिया गया है मतलब इसको क्या accept नहीं किया गया है इसको खारिज कर दिया गया है किसके दौरा पहले ही past में ही किसके दौरा National Human Rights Commission NHRC के दौरा after such measures were introduced by several states in 1990s to 2000s यानि 90 के दशक में जब इसी तरह के proposal या कदम उठाया गया है कई राज्यों के दौरा तो उस समय NHRC Human Rights Commission जो है उसने क्या कर दिया इसको खारिज कर दिया गया खारिज कर दिया बला कि नहीं ऐसा आप नहीं कर सकते हैं that is हर्याना undivided आंदरपरदेश हर्याना जो पहले आंदरपरदेश और हर्याना एक ही था undivided था मध्यपरदेश राजस्थान चतिसगर औरिशा इन राज्यों में इसी तरह का प्रपोजल इसी तरह का कदम उठाया गया था जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए जिसको एन एच आरसे ने डिनाउंस कर दिया था खारिज कर दिया था कि नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते हैं आगे देखते हैं सुप्रीम कोट इन 2003 में सुप्रीम कोट अपहेल किया कनफर्म किया अहर्याना गॉर्मने लॉव बेरिंग परसंस वित मोर दैं तू चिल्रें फ्रॉं फ्रॉं कांटेस्टिक लोकल बोड़ी पॉस पर दे लीगल ग्राउंडिंग ऑफ दा मूब्स इम इन अच्छा यहां पर इंपिंजिंग अपॉन द इन फॉर्म्ड च्वाइस ऑफ इंडिवेज्वल रिमेंड क्वेस्टनेबल अब यहां पर कर रहा है कि 2003 में सुप्रीम कोट का एक फैसला आया हर्याना के मामले को लेकर के जिसमें कहा गया था कि दो बक्चों वाले जो दो चेंटन हैं यानि मोर दन इंडिविजूल था उसके 24 पे आए अभी तक क्या रह गया क्वेस्टनेबल रह गया यह सवालिया निसान ही लगा रह गया इस पर या इस पास टेन नहीं हो पाया इंपिरिकल स्टेडिज ओफ कोरिशिव मेजर्स हब शोन दियर डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट मार्जिनाइल मार्जिनलाइज पीपल इन पर्टिकूलर और विट नो डिसर नीबल एफेक्ट ओन पॉपलेशन कंट्रोल का जार कि इसको सपस्ट रूप से इसका स्टेडि किया तो कोर्शिव का मतलब जो जवरदस्ती वाला कदम उठाया जा रहा है इसने दर्शाया है कि डिस्क्रिमिनेशन होता है भेदभाव होता है किसके खिलाब जो मार्जिनलाइज पीपल है वैसे लोग जो हाशिये पर है जिसका कोई सोसल आइडेंटिफिकेशन नहीं है जो हा असपस्ट इफेक्ट नहीं नजर आता है पॉपुलेशन के कंट्रोल पर वाइल मोज सबस्टेंस्टिव पॉवर्टी रिडक्शन स्कीम और एकोनॉमिक रिफॉर्म्स हैव रेज्ट लेबर प्रोड़क्टिविटी जबकि जादा जो सही तरीके से पॉवर्टी को करें हम इंपॉलाइमेंट ऑपोचिनिटी भी मिलती है जाद जादा रोजगार भी मिलता है अगर ऐसा होगा तो औरते क्या होते जाएंगी सशक्त हो जाएंगी अपने पर पे खड़ा हो जाएंगी सोचने लएंगी जौब में भाग लेना शुरू कर देंगी अपने आपको इंग औरते हैं तरीकिक तरीका होता है यानि जो तरीका अपनाया गया कि जब डेश की अगर एकोनौमी बूस्ट करेगी रिफार्म आएज़ी है ना प्रोबर्टी कम होगी तो एकोनौमी बूस्ट होगी तो ज्यादा तर ज्यादा लोगों ounced लोगों को रोजगार मिलेगा जब याज टी एफ लिए लीट हो गया टोटल वर्टीलेटी रेट्स है व बिन रिद्यूसिंग सब्सक्तेंसियली एक्रोस मॉस्ट खिर अगर भारत की बात करें तो इसका टीएफार टोटल वाट्टी रेट है और कई राज्यों में substantially का मतलव होता है एक सही तरीके से क्या होते जा रहा है कम हो रहा है रिडिउस हो रहा है इवन यूपी और बिहार और यूपी के भी बात करें वित दे हाइस टी आफर जिसकी सबसे ज्यादा टीफर है Total Fertility Rate सबसे ज़्यदा हैди उपई और बिहार की को तु एस्टेन दरोप दॉड़ेस्मेंट लेवल और फटलेटी इसमें भी तेजी आई है ड्रॉप आई कमी आई है जो और ते स्टेस्ट नेपडेक dormit सबस्ट एक कॉर्प्ब को ना, confronting India's largely youthful demographic rather than seeking new Malthusian approaches on population control, कहां जा रहा है कि जो राज्य हैं उनको इसको टैकल करने के लिए social economic issues को address करने की जरूवत है खास कर India's जो largely youthful demographic के लिए youth demographic का मतलब क्या जनसंख्या उनके लिए जो youth हैं उनके लिए कुछ ऐसा काम करो जो socially or economically engaged रहें उनको फैदा हो rather than उसके बजाए कि seeking, seeking मतलब अपनाना neo-malthusian approaches, Malthus का नाम सुना होगा, जनसंख्या नियंदरन कानून से related है, तो Malthus के बारे में उन्होंने भी सुझाया था कि toxic population को control करना है Malthus की theory भी पढ़ना होता है, लेकिन यहाँ पर जो use किया गया neo-malthusian neo-malthusian approach neo-malthusian approach किया है जिसके अंतरगत आप जोर देते हो कि कुछ गर्भ निरोधक जो दवाएं हैं, या फिर जो भी उसके उपाएं हैं, ओ किये जाएं लेकिन जो Malthus की theory थी, वो population को control करने के लिए जो उपर बाते कही जा रही है इसमें आप economic को boost करो, जादा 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 लोग जो आपके देश में लोग रह रहे हैं, ऐसा कुछ बिवस्था करो कि सब को स्वास, सब कुछ मिले, सब empowered हो, उस पे जोड़ देता है लेकिन नया जो Malthus approach आ रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि नहीं, आप जबरदस्ती स्कोरो को, तो यही पर लेखा कर रहा है, कि जो नया तरीका अपनाने के वज़ाए, जो पुराने तरीके हैं, उस पे जोड़ दो socio-economic issues को address करो, जो कि बहुत जादा हमारे address में youth हैं, उनको रोजगार मिले, और सब अगर empowered हो जाएंगे, तो ऐसे ही population के बारे में वह लोग सोचना शुरू करेंगे, और control हो जाएगा population, पढ़े लिखेंगे लोग, तो इसके बारे में aware रहोंगे, aware रहोंगे, तो ऐसे ही खतम हो जाएगा, जैसा कि नितिश कुमार ने भी ऐसा ही कुछ अपने